नमस्कार मैं मैं स्वीट रब का स्वागत है मेरे किचन में आज हम बनाने वाले हैं फटे हुए दूठ से रसगुले तो देखिए यह मैंने एक लीटर दूठ है जो मैंने बहार रख दिया और यह फट गया जैसे ही मैंने गरम के आई यह फट गया देखिए इस तरीके से सबसे पहले इस पानी को अलग करेंगे और जो छेना है उसको हम अलग कर लेंगे तो उसके लिए लेते हैं एक बर्तन इस पर लगा देते हैं एक इस टेनर और इस पर लगा देते हैं को और इसमें डाल देते हैं यह पानी कर देखेन ऊपर आगया पानी है इसमें वह नीचे चला गया है कि आपका दुद्ध फट जाए तो इस परेके का पानी बच्चे उसे फैके ने बलकि इसे आप अपने आठा लगाने के लिए यूज कर लें बहुत ही अच्छी रूटी पूरी बनेंगे उससे देखें चैने को हम थोड़ा दो लेते हैं थोड़ा सा पाने में डाल के हमने किसी चीछे से फाड़ा नहीं है ना ही कोई नीबुकरत ना कोई विनेगर यूज गया यह अपने आप खटा हुआ दूद है और अब इसकी हम बना लेते हैं एक पोटली इस तरीके से और इसे आव एक या तो नलके बहान दें इस तरीके से पोटली बना के या फिर किसी भी भारी चीज से इसको दबा के रखतें कि आले इसे एक घंटे के लिए तो इसको मैंने गाट लगा के पोटली बना लिए और इसको रख्टेंटि यो मैं किसी भारी के लिए देखिए 30 मिनेट हो चुके हैं या फिर आदर घंटा बोल सकते हैं अब हमारे चकले को खटा लेते हैं तो देखिए इसमें जो पानी था वो निकल गया है और इसमें से हम छेने को निकाल लेते हैं कि आफ देखिए आ हमारा निकल गया और पानी को हम चैसे को हम कर लेते हैं इस तरीके से हमेंजरमेंट करेंगे क्योंकि यह थोड़ा हार्ड होगा इसके दानिया थोड़े मोटे भी होए क्योंकि अपने आप हटा हुए दूद्ध अगर फार पर देतो चैने के दान आए हो थ डाल किलें एक या में पाता चिल जाये का में सूपर रवगरा कितनी लेनी है तो लिया एक कप अधिन हम भार के देख लेते हैं कितना है छेना हमारा अधि रूप इस देखे एक कब से थोड़ा वो थी कम हैं जितना हमने चैन लिया हम इसके लिए चेनी यूज करेंगे, जья चन ने को baiinding करने के लिए या तो आप कॉन फ्लोर ले सकते हैं या फिर आप मैदा ले सकते हैं या फिर आप आरा रोट का यूज़ भी कर सकते हैं तक ही अच्छे से बाइंड हो जाए और इसे हम तो मैं इसमें डालने वाली हूं एक चमच से थोड़ा तक हम इतने हमारा कुछ छे ना था उतने ही उसके हिसाब से हम चमच के हिसाब से हम ले लेंगे तो इतना ही हम इसमें डाल देते हैं कि बॉन फ्लोर अब इसको कर लेते हैं मिक्स और इसको हम चिकना करना है हमें एक दम मसलते हुए अथेली के दबाओ से इसमें थोड़ा सा टाइम जादर लगेगा क्योंकि यह वाला चैना थोड़ा मोटा होता है इसमें दाने जो मोटे हैं तो देखी छेने को मसल के हमने एक दम चिकना कर लिया है इसमें दस से ग्यारा मिनिट मुझे लगे और आप इसको एक बोल बना के देख लें जब आपके बोल अच्छे से बन जाए उसमें किसी तरह के कोई क्रैक्स नहीं आए तब तक इसे हमें मसलते रहना तो मैं आपको चोड़के दिखा दिखा दिखते हूं कि थोड़ा सा मैंने डो लिया है कि कि बोल एकदम पर्फेक्ट है किसी तरीकी का कोई क्रैक्स इस पर नहीं है तो ऐसा ही हमें डो तयार करना है आप अब लेते हम एक भगोना इसमें डाल लें जितने हम्राप छ्तना था उच्छ मांच गूर्ण पानी डालेंगे उतने ही च्छी ना-ले लिंगि तो यह मैंने देसमारा च्छ मेजर्वेंड प्रमीन्ट से यहीं टेक्फेर हम ने लव इमने इनको खूलने में आसानी रहे और अच्छे से फूल सकें अब इसमें हम फांच गुना पानी में डाल दिया है और आप इसको रख देते गैस पे ताकि सूगर है वह अच्छे से माने में में मेक्स हो जाएं कि उगर को मेल्ट होने के लिए मैंने रख दिया गैस एंस पर सब़कव हम थोड़ा थोड़ा डोलेके हम इसकी बोल्स बना लेंगे ज्यादा बड़ी नहीं बनाएंगे ज्यादा चोटी बिनी बनाएंगे कि साइज आप पर डिपेंड करता है कि आप कितनी बड़ी या छोटी बनाना चाहते हैं थोड़ा सा और लेंगे हम कि देखिए एकदम चिकने बुल हमारी तयार हो गई है कि थोड़ा दबाव देते हुए बनाना तो देखिए इसी तरीके के हम सारी बुल बनाके तयार कर लेंगे देखिए इतने मिक्चर में हमारे 10 बुल्स बनके तयार हो एं इधर हमारी सूगर भी अच्छे से पानी में में बेक सो चुकी तो देखिए अच्छे से मिक्स हो चुकी अब इसमें डाल देते हुए मैं दो इलाइची क्योंकि हमारा दूद हो अपने आप फटा हुआ हमने फाड़ा नहीं है तो इसमें हलकी सी इसमेल आ सकती है अगर आप खुद दूद को फाड़ के बनाएंगे तो इसमें इलाइची डालने की वि आप देते हुए तो इतना ही हमें गैप देना है कि अगरे हमने हमारे डाल दिये अब इनको पांट से चैंप के लिए बोईल होने देते तो देखी पांट से चैंप विए और हमारे पोल्स देखे कितने बड़े हो गए जितना हमने पहले डाला था से डवल साइज हो गया देखी एक एक बॉल्स को अब इसे हम और पकने देते हैं साथा एक मिनट के लिए इसी तरीके से मैंने ओपा नहीं पकाया इसे बिल्कुल भी कवर नहीं किया है तो देखे रसबुलों को पकते हुए मैं 16 से प्रेमिनेट हो चुके हैं गयस का फ्लेम हम कर देते हैं और इधर मैंने लिया एक भगोने में ठंडा पानी या फिर आइस के क्योब जिसमें मैंने डाल लिए तो अब इसमें डालेंगे हमारे गरम गरम रसबुले जो हमने बनाए हैं ऐसा करने से क्या होगा ना तो रसबुले का साई छोटा होगा ना ही इनकी सेप चेंज होगे क्योंकि अभी शूगर सिरफ भी हमारा काफी गरम है तो देखे कितने अच्छे हमारे रसबुले बने हैं एकदम देखें दबाने से इसको हम ठंडे पानी में डाल लेते हैं बटाफ़ट आज है कि वह अच्छे का सारी रसबुले अच्छे की पाने में डाल दिया थोड़े तो अब यह इस अरइंव यह लगाने लायक हो चुके होदे खंडे हो चुके तो देखे कितने इस बने हैं हमारे रसबुले इनको जब सध्कंधिंदी के जब तक अम्हं सिर्फ पर को जब दाल देंगे रहे तया कि इस खूक्ण हम तरहे शीर्फ अगर आपको इस तरीके के रसगुले बनाने तो इसके लिए मैजरमेंट एकदम सही करें कॉर्ण फ्लोर ये मैदा जो भी यूज करें वो एकदम सही डाले नहीं तो ये हाड हो जाएंगे अगर इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपके रसगुले बनाने का तरीका अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और सेयर कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद